स्कूल बस हाथ से के बाद परिवेहन मंत्री ने बड़ा फैसा लिया है स्कूल बसों की फिटनेस जो है वो चेक कराने के ओर्डर दिये हैं परिवेहन मंत्री असीम गोयल ने इसके आदेश दे दिये हैं जिला शिक्षा अधिकारियों को भी एक सर्कुलर जारी करना होगा फि परिवेहन मंत्री असीम गोयल ने जहां स्थानिय डीटियों को स्कूल के खिलास एफ आई यार दर्श कराने के आदेश दे दिये गए हैं तो स्कूल प्रिंसिपल को फिरासत में ले लिया है उसके बाद परिवेहन मंत्री का एक बड़ा फैसला मेहिंदरगड के कनीना में आज एक दुखदाई घटना हुई है सबसे पहले तो मैं परमपिता प्रमात्मा से उनके चर्नों विंती करूंगा दिवंकत आत्मां को शांती दे और बच्चों को आत्मां को और परीजिनों को संबलने का एक संबल दें ताकत दें और मैंने एक निदेश दिये हैं उची दिकारियों के एक कमेटी बनाई है जांच कमेटी एक चंदिगड के हमारे उच्च दिकारी के अधिक्ष्टा में सारे पहलूं की जांच करेगी और हमने वहां लोकल डीटियों को भी अधेश दिये हैं कि वो स्पूल के खिलाफ एक आफाया हमने अलड़ी तीसरे महिने के अंदर इस बस का साड़े पंदरा हजार का चलान कर रखा था और इनी सब कागजों के पूरे ना होने के वारे इसको लेकिन स्कूल संचालकों के सीधी सीधी लापरवा ही इस गटना में देखी जा रही है और मैंने अभी उच्चदकारीं को यह भी निर्देशती है कि सभी स्कूलों की हर्याना के सभी स्कूलों के जो वीकल्स हैं उनकी फिट्नेस की जांच कराएं और सभी जो हमारे डीटियोज हैं एक सर्कूलर टाइप जारी करेंगे डीयोज को और स्कूलों की सारे हर्याना की जितने भी स्कूल के वीकल्स हैं इस बस हाथ से पर राश्ट्रपती दॉपदी मुर्मू ने भी ट्वीट कर दुख जताया है। इसी को लेकर प्यम मोधी ने भी हाथ से को लेकर ट्वीट किया उन्होंने एक्स पर लिखा कि हर्याणा के महिंद्रगड में जो हाथ सा हुआ वो अत्यंत पीडा दायक है। स्थाने प्रशासन पिड़तों और उनके परीजनों की हर संभव साहता में जुटा है। तो पीएम मोधी और राश्ट्रपती का इस पर टूइट आया जहां पर सभी ने अपनी जो समवेदना है वो परीजनों के प्रती व्यक्त की है। और साथ-साथ ये आश्वासन भी दिया कि फिड़तों और उनके परीजनों की सहायता के लिए हर संभव जो है वो सहायता कर रही है राज्यसरकार। देश के ग्रह मंत्री अमिर्च शाह ने भी महेंद्रगड बस स्कूल हाथ से पर टूइट कर दुख जताया है उन्होंने कहा कि स्कूल बस का दुरगटना गरस होना बेहद दुखद है मेरी समवेदनाय मृतक बच्चों के शोक संतप्त परिजनों के साथ है इश्वर उन्हें ये दुख सहने की शक्ती परदान करे थान्य प्रशासन के दौआरा गायल बच्चों को सहता पहुंचाई जा रही है उनके शेग्र स्वास्ते स्वस्त होने की मैं काम ना करता हूँ ग्रह मंद्री अमिच शाह का ये टूइट है जहां उन्हों लिखा कि मेरी समवेदनाय जो है वो परिवार के साथ है और स्थानय परशासन के दौआरा गायल बच्चों को जो भी सहता है वो पहुंचाई जा रही है और इसी के साथ साथ उन्होंने त्वस्त होने की भी बच कटकी है च्वीट में उन्हेंने लिखा कि हर्याना के महेंद्रगड जिले में हुई बस दुरगटना में आसुमों की मृत्यू का समाचार बेहत दुखद है मैं सभी शोक संतप्त परिजनों को अपनी गहरी सम्वेदनाय व्यक्त करता हूं साथ ही सभी घायलों के जल्द ठ कि खोने की आशा भी करता वहीं मुख्यमंति नायव सिंग सैनी ने भी महेंद्रगड कनीना हाथ से पर अपनी सम्वेदनाय प्रकट की सीम ने कहा कि महेंद्रगड कनीना में ये जो हाथ सा हुआ इससे मैं बेहत आहत हूं मेरी सम्वेदनाय सभी शोक संतप्त परिवारों के साथ है हाथसे की जांच करा कर दोशों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी मुख्यमंत्री नायप सिंग सैनी ने कनीना स्कूल बस हाथसे की जानकारी लेते हुए डिप्टी कमिशनर से फोन पर बातचीत की मुख्यमंत्री ने डिफ्टी कमिश्णर को फोन के माध्यम से ये आदेश दिया कि घायलों के इलाज के लिए फर संभव प्रयास किये जाए सुकूल बस के दुर घटना गर्स्त होने से मैं बहुत आहत हूँ मेरी समयंदने उन सभी सोक समत परिवारों के साथ हैं जिनों ने इस हादसे में अपने बच्चों को खोए है स्थानी परसासन गहलों के देखबाल के लिए पूरी तरह से मुस्ताइद है इस हादसे की जाच करवा करके जो भी दोस्य विकती है उसके खलाफ सक्त कारवाई की जाएगी और क्योंकि Code of Conduct लगावा है हम ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि बच्चों को जो जिनोंने अपनी जान गवाई है परिवारों को उचित मावजा और जो हॉस्पिटल में अडमिट हैं घायल हैं उनके इलाज के लिए भी सरकार कुन रूप से उनकी देखबाल के लिए त्यार है स्रीम नायब सिंग सैनी ने भी ट्वीट कर पूरे हाथ से पर लिखा कि दुरगटना गरस्त होने की बात से मैं काफी आहत हूँ साथ ही साथ कहा कि मेरी समवेदनाए उन शोक संतप्त परिवारों के साथ है जिन्होंने अपने मासूम बच्चे खोई है स्थाने पर शासन घायलों की साहता के लिए मुफ्टैज है सभी घायलों के शिग्र स्वस्त होने की काम ना करता हूँ वही शिक्ष्या मंतरी सीमा त्रिखा भी घायलों का हाल जानने के लिए रेवारी अस्पताल पहुंची क्या कुछ कहा उन्होंने आई आपको सुनाते हैं पर वाई तो सबसे बड़ी है कि आज गर्स्टीड हॉलिडे है और स्कूल चल की हो रहा है फिर लापर वाई यह आए कि सुबह बच्चों को जो बंदा लेने जा रहा है मैंने कहती है कि आज नवरात्रे भी है और उसके बाद जो बच्चे को सुबह बसे लेने चाहती है वो अपने पॉइंट से लगबख पांच साड़े पांच निकलती है तो इस ड्राइवर ने जैसा बताया जा रहा है कि शराब पीवी थी तो इसने कितने बज़े पी और पीने के बाद ही पचास जिंदगियां एक बस में बैटी वी थी पचास घरों के बच्चे थे इनके पास तो ऐसे बंदे के हवाले हमने जिलियां कर दी साथ बच्चे यह इनके हालपश जाथ कि आपा ऑसे बच्चे कशे बच्चे का बच्चे पढं़ारे हैं हम तो जो स्कूल चला रहे हैं उनको भी तो यह समयने की जरूरत है कारवाई वही होगी जो इस नॉम्स के अंडर आती है मैं पूरे प्रदेश को यह बताना चाहती हूँ कि आज स्कूल नहीं खुलना चाहिए था इनको नोटिस शोकर्ज नोटिस जारी हो चुका है और इसके इलावा प्राइवेट स्कूल हमारे जितने हैं यह सेल्फ एफिडेविट अब इनसे हम लेंगे कि एक तो यह खुदि सुनिश्चित करके हमें एफिडेविट दें उनका भी एफिडेविट यही देंगे कि हमारी गाडियां ट्रांस्पोर्ट रूल्स और नॉम्स के एकॉर्डिंग ली हैं तीसरी चीज जो इनकी गाडियों को चला रहे हैं वो शराब की अवस्था में पाए गए तो जिम्मेवारी पूरी तरह इनकी होगी और अभी भी आप देखेंगे कि जहां ये FIR उस ड्राइवर के खिलाफ दर जोगी वहीं साथ में प्रिंसिपल और ओनर तीनों के खिलाफ जाएगी वही न्यूज 18 पर भी उन्होंने खास बात चीत की शिक्षामंत्री सीमत्रखा ने और कहा कि किसी भी दोशी को बक्षा नहीं जाएगा इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी साफ किया कि जानस नशे में था इसलिए ये हादसा हुआ है और स्कूल को अब इस पूरे मामले में शोकॉज नोटिस जो है वो भेज दिया गया है इसी के साथ सीमत्रखा ने ये भी कहा कि स्कूल के खिलाफ जो है वो सक्त से सक्त कारवाई होगी इस स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से गयर कनोनी एक्टिविटी है इनकी दूसरा जानकारी के मताबिक कि जो व्यक्ति बस चला रहा था शायद उसने शरापी रखी थी और जो गाड़ी है पेड़ से टकराई जिसमें साथ या आठ बच्चों की कैशुलिटी हुई है इस हॉस्पिटल में बारा बच्चे एडमिट है जिसमें चार बच्चे आईसीउ में है और दो एक बच्चे थोड़ा अभी हालात के मताबिक थोड़ा सीरियस है पर जान को खत्रा नहीं है ऐसा डॉक्टर बता रहे हैं वो कहरें जैसे किसी को थोड़ी चोट ज्यादा आई है तो उसका सरजरी हो सकती है और वो टाइम लेगा थोड़ा ठीक होने में तो यह यहां के हलाता है किस किस के खिलाब कानूनी कारवाई इस वक्त आप लोग करने वाले हैं जिस जिसने कानून तोड़ा मुंझा खिलाब कानूनी कारवाई होगी स्कूल जो संचालोक है आज स्कूल की क्या बाओजू खोला था तो क्या उनके मानितारद की जाए गे उनके पर बिल्कुल तो सिक्षा मंतरी का कहना है कि वो अब यहां से सीधे जो गतना स्थलब वहां पर भी जाएंगी और जहां पर बच्चों का पोश्मार्टम किया जा रहा है वहां पर भी जाएंगी और परीजिनों से भी मुलाकात करेंगी अभी तक उनका ये दावा है कि आने वाले समय में ना सिर्फ ड्राइवर के खलाब कारवाई होगी बलकि जो स्कूल संचालक है उसके खलाब भी कानूनी कारवाई की जाएगी क्योंकि आज छुट्टी का दिन था और बावजूद इसके स्कूल को खोला गया था जिसके चलते एक बड़ा हाथसा हुआ और छे चात्रों की मोत हो गई ध्रमवी शर्मा न्यूज एटीन रेवाडी तो शिक्षा मंद्री के साथ साथ कैबिनेट मंत्री बनवारी लाल पुरोहित वी अस्पताल पहुंचे उन्होंने घायर शात्रों का हाल चाल जाना साथ ही साथ चकित्सकों को उचित इलाज की भी आदे जो है उन्होंने दिये हैं जबना परकट करता हूं और जो बच्चे अभी दाखिल हैं उनकी रिकवरी के लिए इस वर से प्राखना करता हूं जल्दी से ठीप हो और जो भी आपके स्कूल की जो लापरवाई हुई है चाहे उस्कूल परसासन की हो चाहे किसी करमचारी की हो उसके खिलाब सरकार सक्ट से सक्कारवाई करेगी चाहे उसका रिजिस्टेशन कैंसिल करना हो चाहे उसकी अप्लेशन करनी हो और दोक्तर से मुशाब से मैंने कह दिया है कि जो बच्चे हैं एडमिट हैं उनके इलाज में किसी तरह की कोताई ना बरती जाए और होस्पेटल के परसासन सिर्म मैंने कह कि अगर किसी तरह की गंभीरता दिखे तो उसको हाइर सेंटर करनी है उनकी लापरवाई है सरकार के जो कानुन ने उनके उनके खिलाप इस तरह की आरुए को बंगती है कारवाई करेंगे और बस हादसे पर महेंद्रगड की जिलावपायुक्त का बयान सामने आया है छुटी होने के बावजूर स्कूल खोले जाने को लेकर डिसी मॉनिका गुपता ने जानकारी दी और कहा कि डियों ने फूल की मानेता रद करने के लिए सरकार को प्रस्ता भेजा है अधिकि काफी दुखा धास्ता है जो हमारे जिल्ले में हुआ है बहुत दुख है हमें लिकिन प्रशासन पूरा मुस्तायद है परिवारों को जो मदद चाहिए छे कैशुल्टी तक है हमारी बाकी बच्चे इलाज हो रहा है बहतर से बहतर इलाज हम करा रहे हैं वो भी हमारी निग्रानी में हो रहा है और किसी को ऐसा कोई खत्रा चानका भी नहीं है हमारा पूरी प्रयास है कि बाकी बच्चे जो है उस्वस्थ हो जाए जल से जल को इंटाइलाज हम करा रहे हैं और जिन लोगों ने ऐसा इसके पीछे है पूरी मुस्तायद है कारेवाही की जा रहे है स्कूल पर शार्सन पर भी ओभी ड्राइवर पर भी किसी को नहीं बख्षा जाए जो जिस प्रकार से बताया जा रहा है कि बस का जो है फिटनेस सर्टिफिकेट भी खतम हो चुगा था उसके बाद बस चल रही थी सारा इंक्वाइरी का मैठर है जो भी बाते हैं वेदर ड्राइवर उसमें ट्रंक था जो भी बाते हैं सारी अफ़ायार का हिस्सा बन रहे है और उस पर कामिनी कारवाही बिल्कुल आस्पर रहा है जो इदुल फितर की चुट्टी थी सबसे बड़ा तयोहार था और वो उस बाकी बचे अभी आउता उते हैं चारे हमने लगता कि आतरा पड़ेगा उन्ता की चलने हैं